हाय, मैं Dr Nagendra thalor, sikar में interventional cardiologist हूँ। आज 14 November है और 14 November को हर वर्ष World diabetes day मनाया जाता है। दो साइंटिस्ट हैं, चार्ल्स बेस्ट और फ्रेडरिक banting. इन दोनों ने insulin की खोज की थी और इनका जन्मदिन 14 November का है, तो इसलिए 14 November को ही World diabetes day मनाया जाता है। 537 मिलियन लोग diabetes के साथ में जी रहे हैं पूरे वर्ल्ड वाइड में, और हर 10 में से एक आदमी को diabetes है। ये diabetes है मोस्टली ये अनहेल्दी डाइट और सेडेंटरी लाइफ स्टाइल के कारण ज़्यादा होती है। तो जो लो इनकम और मिडिल इनकम वाली कंट्रियाँ हैं उनमें diabetes के केस ज़्यादा है। दूसरा ये है कि insulin 1921 में इसकी खोज हुई थी और आज दो 2021 को पूरे 100 साल हो गए, तो insulin का ये 100 एनिवर्सरी भी है। और ये जो World diabetes day मनाया जाता है, इसका हर साल कुछ न कुछ Theme होती है, और इस बार की जो इनकी Theme है वो 2021 से लेके 2023 तक है। और वो Theme ये है कि access to diabetes care if not now when. इसका मतलब ये है कि अपने को ज़्यादा से ज़्यादा diabetes के बारे में लोगों को अवेयर करना है, उनको जो फैसिलिटी अपने पास जो भी उपलब्ध है वो उनको सबको उन तक पहुंचाना है। यानी कि अपन जैसे भाई कोई मेडिकल कैंप लगा दिया या diabetes स्क्रीनिंग के लिए कैंप लगाया, कोई मीडिया में अपन एक्टिविटी कर रहे हैं या कोई फिजिकल एक्टिविटी अपन रनिंग है या कुछ योगा पार्ट एक्टिविटी करी diabetes के अवेयरनेस के लिए, या फिर जैसे स्कूल में अपन कोई लेक्चर दे रहे हैं, कुछ ऑनलाइन लेक्चर दे रहे हैं diabetes के बारे में, और कैसे अपन जल्दी से जल्दी diabetes को डायग्नोज कर सकें और उसके ट्रीटमेंट के लिए क्या-क्या अपने पास बेस्ट मेडिसिन्स हैं, इंजेक्शन्स हैं, उन बा-, उन, उनके बारे में सब लोगों को पता रहना चाहिए। क्योंकि जैसे कि insulin को अभी 100 साल हो गए, लेकिन बहुत से लोगों को अभी भी insulin के बारे में पता नहीं है, और कई लोगों को पता होते हुए भी वो ले नहीं रहे हैं, इसे लेते नहीं है, या कुछ लोगों तक ये पहुंचता नहीं है। तो इसलिए अपने को diabetes के बारे में जितना से जितना हो सके अवेयर करना लोगों को। तो diabetes का मतलब क्या होता है? Diabetes का मतलब ये है कि जब अपने शरीर में यानी ब्लड में जो ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाता है और वो अपने को एनर्जी देने के लिए काम नहीं आ रहा है। क्यों? क्योंकि जो एनर्जी के लिए जो ग्लूकोज है उसको सेल के अंदर जाना रहता है, और अंदर जाने के लिए वहाँ पे सेल पे एक रिसेप्टर रहते हैं, वो रिसेप्टर उन रिसेप्टर को एक्टिवेट करेगा insulin, और insulin जैसे ही रिसेप्टर को एक्टिवेट करता है तो सेल ग्लूकोज को अलाउ करती है, ग्लूकोज सेल के अंदर चला जाता है और अपने को एनर्जी मिल जाती है।
तो diabetes में क्या रहता है, diabetes मोस्टली दो टाइप की होती हैं, जिसमें टाइप वन रहता है और टाइप टू। टाइप वन को बोलते हैं जिसमें कंप्लीट insulin की डिफिशियंसी रहती है, मतलब जो पेनक्रियाज है insulin बनाता है वो बनाएगा ही नहीं, तो बिल्कुल insulin नहीं बनेगा उसमें, तो इसको insulin डिपेंडेंट diabetes भी बोलते हैं। टाइप टू वाली है सेकंड टाइप की रहती है जिसमें insulin तो बनता है लेकिन वो आ, काम नहीं कर पा रहा, क्योंकि जो सेल पे रिसेप्टर है वहाँ पे वो काम नहीं करता है। तो टाइप टू वाले में क्या रहता है, insulin तो है लेकिन काम नहीं कर रहा। अब एक सिंपल सा मैकेनिज्म है, जैसे insulin को अपन ब, ब, मानते हैं कि ये की है और रिसेप्टर को मानते हैं कि ये लॉक है, तो की एंड लॉक दोनों का काम करना बहुत ज़रूरी है किसी भी दरवाजे को खोलने के लिए। तो अब मान लो insulin नहीं बन रहा, मतलब टाइप वन diabetes है जिसमें की नहीं है, तो लॉक में की नहीं लगाएंगे तो डोर नहीं खुलेगा, डोर नहीं खुलेगा तो ग्लूकोज सेल के अंदर नहीं जा पाएगा, तो वहाँ पे टाइप वन diabetes हो गया। अब दूसरा ये है कि की तो अपनी सही है लेकिन अब लॉक ही ख़राब हो गया, मतलब insulin तो है लेकिन लॉक ख़राब हो गया, मतलब जो रिसेप्टर है वो काम नहीं कर रहा, तो फिर डोर नहीं खुला, डोर नहीं खुला तो ग्लूकोज सेल के अंदर नहीं जा पाएगा, तो फिर ग्लूकोज का लेवल ब्लड में बढ़ जाएगा, तो वो होगी टाइप टू diabetes. तो ये सिंपल सा मैकेनिज्म है लॉक एंड की का, तो जो अपन समझ सकते हैं कि टाइप वन और टाइप टू diabetes क्या होती हैं। अपन कब बोलते हैं कि अपने को diabetes है, यानी कि अपन diabetes को डायग्नोज कैसे करते हैं, तो अपन सिंपल ब्लड टेस्ट करते हैं जिसमें एक फास्टिंग टेस्ट होता है और एक जो बिना फास्टिंग जो रैंडम टेस्ट रहता है। तो फास्टिंग के लिए अपने को आठ घंटे खाना या पीना नहीं करना, उसके बाद में अपना ब्लड सैंपल लेते हैं। यदि अपना जो ब्लड सैंपल जो ग्लूकोज का वैल्यू है वो हंड्रेड आता है, हंड्रेड मिलीग्राम पर डेसीलीटर, इसका मतलब अपना नॉर्मल है। यदि हंड्रेड से one twenty five milligram पर डेसीलीटर है तो वो अपना अपन आगे कि उसके बीच की स्टेज में है अपन, मतलब अपने अपने diabetes है नहीं अपन, लेकिन आगे चल के हो जाएगी। और यदि अपना 126 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से ज़्यादा है शुगर तो अपन कंफर्म है कि डायबिटिक है। दूसरा रैंडम, यदि अपन जैसे रैंडम सैंपल किया और यदि 140 से कम है तो अपन नॉर्मल है, 140 से 199 तक वही अपन बीच की रेंज में है, और 200 के ऊपर आता है तो कंफर्म हो गया कि शुगर है। तीसरा एक टेस्ट होता है हीमोग्लोबिन ए वन सी, जिसको ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन बोलते हैं, जो कि अपने को दो तीन महीने की एवरेज शुगर बताता है। और यदि वो अपना नॉर्मली यानी 5.6 से कम है उसका लेवल तो अपन नॉर्मल है। यदि 5.6 से लेके 6.4 तक उसकी रेंज आ रही है तो वो अपन बीच की रेंज में आ गए। और यदि अपना 6.5 परसेंट से ज़्यादा हो गया हीमोग्लोबिन ए वन सी, इसका मतलब अपन डायबिटिक हो गए। तो इस तरह अपन ये सिंपल ब्लड टेस्ट से जान सकते हैं कि अपने को diabetes है या नहीं है। अब है कि diabetes के सिम्टम क्या होते हैं, कैसे अपने को पता चले कि अपने को कहीं diabetes तो नहीं हो गया। तो उसके लिए तीन जो इंपॉर्टेंट सिम्टम सिम्टम रहते हैं, जिसमें पॉलीयूरिया आता है यानी बार बार यूरिन लगता है, पॉलीडिप्सिया बार बार अपने को प्यास लगती है, पॉलीफेजिया यानी बहुत बहुत ज़्यादा भूख लगती रहती है। तो ये तीन बेसिक सिम्टम तो होते ही होते हैं। इनके अलावा अपने को क्या करना, जैसे वेट या तो बहुत कम हो गया या वेट बढ़ गया अपना अचानक से, या अपने हाथ पैरों में झंझनाहट वगैरह होती रहती है, अपने को देखने में ब्लर्ड विजन मतलब आंखों में कई बार अंधेरी सी आती है, क्लियर नहीं दिखता, कभी साफ दिखता कभी नहीं दिखता।
आँखों में मोतिया बन रहा है, ग्लूकोमा बन रहा है, कुछ वो होता जाता है। अभी है कि diabetes के कुछ कॉम्प्लिकेशन रहते हैं, यानी diabetes और हाइपरटेंशन दो ऐसी चीज़ें हैं जिनको अपन silent killer बोलते हैं, क्योंकि ये जैसे ही अपने हैं तो भी अपने को कोई सिम्टम आएंगे नहीं, कई साल तक अपने को कुछ पता नहीं चलेगा, और जब अंदर बहुत सारा डैमेज हो जाएगा जब सिम्टम आने लगेंगे, तो इनको silent killer बोलते हैं। तो diabetes के कुछ मेन कॉम्प्लिकेशन रहते हैं जिसमें जैसे हार्ट अटैक हो गया, स्ट्रोक हो गया, ब्रेन हेमरेज हो गया, और किडनी फेलियर हो गया, ब्लाइंडनेस हो गई, लोअर लिम्ब एम्पुटेशन हो गया, न्यूरोपैथी हो गई, और अपने जैसे आंखों में रेटिना वगैरह ख़राब हो जाते हैं, रेटिनोपैथी। तो ये कुछ कॉम्प्लिकेशन होते हैं जो लंबे टाइम तक diabetes चलता रहता है तो अपने में हो जाते हैं। अब ये है कि diabetes अपने डायग्नोज हो गई तो उसको ट्रीटमेंट के लिए अपने को क्या करना है, तो ट्रीटमेंट के लिए सबसे पहले अपने को लाइफ स्टाइल चेंज करना है, अपने को फिजिकल एक्टिविटी करनी है, खाने पीने में अपने को जैसे ड्राई फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, नट्स हैं, ये ज़्यादा लेना है। डेली फिजिकल एक्टिविटी करनी है, वॉकिंग करनी है, स्विमिंग करनी है, साइकिलिंग करना है। अपने को मेडिसिन है जो टेबलेट्स हैं या ज़रूरत पड़ी तो insulin है, वो सब अपने को रेगुलर टाइम टू टाइम लेना है। और बीच बीच में शुगर चेक करते रहना, जो कि अपन घर पे भी कर सकते हैं। उसके लिए आज सिंपल ग्लूकोमीटर आते हैं जिनमें जस्ट अपन नीडल आती है, थोड़ा प्रिक करा और उस पर एक ड्रॉप ब्लड लगाया और अपने को रीडिंग मिल जाता है कि अपना शुगर कितना है। तो अपन घर पे भी अपनी शुगर मॉनिटर कर सकते हैं। इसके अलावा जैसे शुगर के साथ साथ में जैसे दूसरी चीज़ें जैसे अपन बीपी भी चेक कर लें या कोलेस्ट्रॉल है, ट्राइग्लिसराइड वगैरह अपना है वो भी चेक कर लें, क्योंकि वो सब भी इनमें बढ़ जाते हैं। तो यदि उनमें भी कोई दिक्कत है तो उनको भी साथ में ट्रीट करें। और स्मोकिंग करते हैं तो उसको क्यूट कर दें, और कोई टोबैको वगैरह है तो वो छोड़ दें, हेल्थी डाइट लें और फिजिकल एक्टिविटी करें ताकि अपने को शरीर में इससे ज़्यादा कोई नुकसान ना हो सके और अपन लंबे टाइम तक इससे बच सकें। धन्यवाद।